Brought to you by itel.
नमस्कार, मेरा नाम उपासना है और आप देख रहे हैं The Lallantop का daily financial bulletin Kharcha Pani. Adani group पर बिजली कॉन्ट्रैक्ट पाने के लिए 2240 करोड़ रुपए के रिश्वत के आरोप लगे हैं। इन आरोपों के बाद से दावा किया गया कि Adani Group के लिए अब विदेशी कर्जदारों से पैसे जुटाना मुश्किल हो जाएगा, लेकिन Adani Group ने अब दावा किया है कि उसके कुल कर्जों में विदेशी कर्जदारों की कोई बहुत खास हिस्सेदारी है नहीं। यानी इनडायरेक्टली ये कहने की कोशिश की है कि विदेशी कर्जदार अगर फंडिंग हटा भी दें तो उसके बिजनेस पर कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। आइए और डिटेल में जानते हैं। इंडियन एक्सप्रेस की एक रिपोर्ट में कहा गया था कि कुछ ग्लोबल बैंक हैं जिन्होंने Adani Group को कर्ज दे रखा है और आगे भी कर्ज देने की बातचीत चल रही थी, लेकिन अमेरिका में रिश्वतखोरी का मामला आने के बाद किसी भी तरीके का नया लोन देने पर ये बैंक रोक लगाने की बात कर रहे हैं। रेटिंग एजेंसी S&P ने भी चेतावनी देते हुए कहा कि कंपनी के जो ग्रोथ प्लान है उस हिसाब से उसे इक्विटी और डेट मार्केट्स की लगातार जरूरत पड़ेगी, लेकिन इस रिश्वतखोरी वाले मामले के बाद उसे फंड मिलने में दिक्कत होगी। इस खबर के बाद ग्रुप के निवेशकों का बचा खुचा भरोसा भी डगमगाने लगा। छोटी हो या बड़ी कंपनी, हर कंपनी को बिजनेस बढ़ाने के लिए फंड की जरूरत पड़ती ही है। अगर फंडिंग ही रुक जाएगी तो ग्रोथ पर लगाम लग जाएगा, ग्रोथ नहीं होगी तो कमाई नहीं होगी, कमाई नहीं होगी तो फायदा नहीं होगा, फायदा नहीं होगा तो शेयरों के दाम भी नहीं बढ़ेंगे और ना ही निवेशकों का बटुआ भारी होगा। लिहाजा शेयरों में बिकवाली शुरू होगी। बाजार में निवेशकों के बीच फैली शंका को दूर करने के लिए Adani Group ने आनन फानन में कंपनी का एक credit update जारी किया। मकसद ताकि निवेशकों को बताया जा सके कि विदेशी बैंक अगर उसे फंडिंग नहीं भी देते हैं तो भी उसका बिजनेस भन्नाट चलता रहेगा। Adani Group ने अपने दावों को सपोर्ट करते हुए वित्त वर्ष 2024-25 के पहले छह महीनों के लिए यानी अप्रैल से सितंबर के बीच ग्रुप द्वारा लिए गए जो भी कर्ज हैं, जो भी क्रेडिट हैं, उनका एक अपडेट दिया है। उसके मुताबिक सितंबर के आखिर तक Adani Group पर कुल दो लाख अंठावन हजार एक सौ छिहत्तर करोड़ रुपए का कर्जा था। इस टोटल कर्ज में घरेलू बैंकों का हिस्सा बयालीस फीसदी, विदेशी बैंकों का हिस्सा सत्ताईस फीसदी, विदेशी कैपिटल मार्केट्स की हिस्सेदारी तेईस फीसदी और घरेलू कैपिटल मार्केट्स की पाँच फीसदी हिस्सेदारी है, जबकि अन्य डेट फाइनेंसिंग सोर्सेज की हिस्सेदारी तीन फीसदी है। Adani Group ने यह भी बताया है कि विदेशी कर्जदाताओं से उसका कर्जा घटा है, जबकि देसी कर्जदाताओं से उसकी हिस्सेदारी, लोन की हिस्सेदारी बढ़ी है। जैसा कि हमने थोड़ी देर पहले बताया कि वित्त वर्ष 2024-25 के पहले छह महीनों में ग्रुप के कुल कर्ज में विदेशी बैंकों की हिस्सेदारी सत्ताईस फीसदी थी, जो पहले अट्ठाईस फीसदी थी, मतलब मामूली कमी आई है। ग्लोबल कैपिटल मार्केट से उधारी भी सैंतीस दशमलव एक फीसदी थी, जो घटकर उनतीस फीसदी पर आ गई है।
वहीं घरेलू फ्रंट पर देखें तो वित्तीय संस्थानों से, घरेलू वित्तीय संस्थानों से उसका कर्जा बढ़ा है। अप्रैल से सितंबर के बीच Adani Group ने अपने टोटल कर्ज का बयालीस फीसदी घरेलू बैंकों और वित्तीय संस्थानों से उठाया, जो रकम एक लाख सात हजार नौ सौ पचासी करोड़ रुपए के आसपास बैठती है। मार्च 2024 के आखिर तक यह हिस्सेदारी छत्तीस फीसदी थी, रकम बनाए तो अट्ठासी हजार सौ करोड़ रुपए थी और पिछले साल मार्च 2023 तक ये हिस्सेदारी इकतीस फीसदी थी। इन आंकड़ों से कुल जुमा जुमा समेट कर कहा जा सकता है कि भारतीय बैंकों और एनबीएफसी ने Adani Group की कंपनियों को एक लाख करोड़ से ज्यादा का कर्जा दे रखा है। इसके अलावा इस पूरे credit update में कंपनी एक और पॉइंट को खूब हाईलाइट कर रही है, वो है उसका कैश रिजर्व। ग्रुप ने कहा है कि उसने अपने कुल कर्जे का वन फिफ्थ यानी कि पांचवा हिस्सा नकदी में अलग रख रखा है, जो अगले 28 महीनों के कामकाज के लिए पर्याप्त है। इस credit update के जरिए ग्रुप ने दो चीजों पर फोकस किया है। पहला, कर्ज के लिए विदेशी संस्थानों पर उसकी निर्भरता कम हुई है और उस पर बहुत ज्यादा निर्भरता नहीं है। दूसरा पॉइंट है, अगर कुछ समय तक उसे फंडिंग नहीं भी मिलती है, कोई दिक्कत भी आती है, तो भी उसके पास इतना कैश पड़ा है कि उसके कारोबार में कोई दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, इन आंकड़ों से निवेशकों में कुछ भरोसा बन सकता है, लेकिन ये आंकड़े दूसरे तरह के सवाल भी खड़े करते हैं, वो ये कि Adani Group पर रिश्वतखोरी के आरोपों में अगर ग्रुप के खिलाफ किसी भी तरीके का नेगेटिव अपडेट आता है तो उससे घरेलू वित्तीय संस्थानों की स्थिरता पर असर पड़ेगा। बहरहाल आरोपों का जो भी अंजाम हो, Adani Group निवेशकों का भरोसा बनाए रखने के लिए या पाने के लिए अपनी तरफ से भरपूर कोशिश कर रहा है, लेकिन अगर वो ऐसा कर पाने में नाकामयाब होता है तो उसे भारी चपत भी लग सकती है। दरअसल लीगल एक्सपर्ट्स का कहना है कि Adani Group पर इन्वेस्टर्स की तरफ से बहुत सारे लीगल एक्शन की बौछार हो सकती है। कंपनियों के, कंपनियों से जुड़े नियमों के मुताबिक अगर शेयर होल्डर्स को लगता है कि कंपनी के किसी झूठे दावे की वजह से उन्हें नुकसान हुआ है, शेयरों के दाम नीचे आए हैं, तो कोई भी एक निवेशक सभी प्रभावित निवेशकों की तरफ से कंपनी पर केस कर सकता है और मुआवजे की मांग कर सकता है। International law firm Baker and McKenzie LLP में पार्टनर और पूर्व फेडरल प्रोसिक्यूटर विलियम डेवाने ने इकोनॉमिक टाइम्स के साथ बातचीत में बताया, ऐसे केसेस सालों सालों तक चलते रहते हैं और आखिर में सेटलमेंट के साथ खत्म होते हैं। अडानी की तरह ही एवॉन, पेट्रोलियो, बार्सिलिएरो ऐसे कुछ ऐसी कंपनियां हैं जिन पर अमेरिका के एफसीपीए कानून के तहत केस हुआ था और उन्हें तीन अरब डॉलर तक का भुगतान करना पड़ा है। अगर निवेशकों की तरफ से ऐसी कोई कार्रवाई Adani Group की कंपनी पर भी होती है तो उसे भी अच्छा खासा मुआवजा देना पड़ सकता है। सीनियर एडवोकेट और पूर्व सरकारी वकील सिद्धार्थ लूथरा ने ईटी को बताया, अमेरिका में जो होगा सो होगा, भारत में भी अगर कोई अथॉरिटी चाहे तो Adani Group की कंपनी के खिलाफ जांच शुरू कर सकती है अगर वो नियम कायदे के दायरे में आ रही है तो। लूथरा ने कहा, पहले सालों में भी कुछ भारतीय कंपनियों के खिलाफ विदेशी भ्रष्टाचार कानूनों के तहत केस हुए हैं जिनमें सीबीआई ने जांच की है। इसमें जेरोक्स मीडिया कॉर्प और डी नॉसिल कॉर्प प्रोटेक्शन जैसी कंपनियां रही हैं। अगर करप्शन के दोष साबित होते हैं तो दोषी को जेल भी हो सकते हैं। आपको बता दें कि इक्कीस नवंबर को अमेरिकी न्याय विभाग और सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ने Adani Group के अधिकारियों पर रिश्वतखोरी के आरोप लगाए थे। अमेरिकी अधिकारियों का कहना है कि गौतम अडानी और दूसरे सात अभियुक्तों ने भारत के कई बड़े सरकारी अधिकारियों को लगभग दो मिलियन डॉलर की रिश्वत दी। रुपए में ये रकम करीबन बाईस सौ चालीस करोड़ के आसपास बैठती है। आरोप में कहा गया कि रिश्वत इसलिए दी गई थी ताकि अडानी ग्रीन एनर्जी को भारत के अलग अलग राज्यों में बिजली वितरण कंपनियों से सोलर एनर्जी प्रोजेक्ट्स के कॉन्ट्रैक्ट मिल सकें। कथित तौर पर यह रिश्वत 2020 से 2024 के बीच दी गई थी। रिपोर्ट के मुताबिक अधिकारियों का कहना है कि रिश्वत से जुड़ी इस पूरी योजना के चलते अमेरिकी निवेशकों को भी काफी नुकसान उठाना पड़ा है। अमेरिकी प्रोसिक्यूटर्स ने दावा किया है कि अडानी की कंपनी ने अमेरिकी निवेशकों से पैसा जुटाते समय कई जानकारियां छिपाई। Adani Group को ये एनर्जी कॉन्ट्रैक्ट हासिल करके अगले 20 सालों में करीबन 2 अरब डॉलर रुपए में करीबन 17,000 करोड़ का मुनाफा कमाने की उम्मीद थी। वैसे तो Adani Group ने इन सभी आरोपों को बेबुनियाद और आधारहीन बता दिया है और कहा है कि जो भी जरूरी का, कानूनी कदम होंगे उठाए जाएंगे, लेकिन उसके बयान नाकाफी दिख रहे हैं और हर बीतते दिन के साथ Adani Group को एक नया झटका मिलते जा रहा है। केन्या, बांग्लादेश, श्रीलंका, ब्रिटेन और फ्रांस समेत तमाम देश अडानी के साथ अपने कॉन्ट्रैक्ट्स रिव्यू कर रहे हैं। कुछ प्रोजेक्ट्स रोक दिए गए हैं तो कुछ को रोकने पर विचार चल रहा है। इस अपडेट पर हमने Kharcha Pani के नौ सौ सड़सठवें और नौ सौ उनहत्तरवें एपिसोड में डिटेल में बात की है। इनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बहरहाल विदेशों से इतर देश में भी Adani Group पर खतरा मंडराना दिखने शुरू हो गया है। इंडिया टुडे की रिपोर्ट के मुताबिक आंध्र प्रदेश सरकार Adani Group को दिए गए सभी पावर सप्लाई के कॉन्ट्रैक्ट्स खत्म करने पर विचार कर रही है। बता दें कि बिजली के कॉन्ट्रैक्ट्स के लिए Adani Group पर जिन लोगों को 2240 करोड़ रुपए के रिश्वत देने के आरोप लगे हैं, उनमें आंध्र प्रदेश के सरकारी अधिकारी का भी नाम है। राज्य के वित्त मंत्री पय्यावुला केशव ने न्यूज एजेंसी रॉयटर्स को बताया है कि सरकार इस डील से जुड़े सभी इंटरनल फाइल्स की जांच पड़ताल कर रही है। ये कॉन्ट्रैक्ट जगन मोहन रेड्डी की अगुवाई वाली वाईएसआर सरकार के कार्यकाल में हुई थी। केशव ने कहा, हम ये भी देख रहे हैं कि इस डील के संबंध में आगे क्या किया जा सकता है। क्या ये कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करने की कोई संभावना है? अगर है तो उसे कैंसिल किया जाएगा। सरकार बहुत करीब से इस मामले पर नजर बनाए हुए है। अगर आंध्र सरकार Adani Group के साथ पावर डील कैंसिल करती है तो उसे एक नया झटका मिलेगा। बहरहाल 26 नवंबर को Adani Group की कंपनियों के शेयर आठ फीसदी तक लुढ़क गए। Adani green energy, ACC, Adani energy solutions, Adani enterprises, Adani power, Adani total gas, Adani Wilmar और Adani ports and special economic zone और Ambuja Cements कारोबार के दौरान दो से आठ फीसदी तक लुढ़क गए थे। अडानी ग्रीन एनर्जी और अडानी एनर्जी सोल्यूशन के शेयर तो 52 वीक लो के लेवल पर पहुंच चुके हैं। पिछले एक सप्ताह में इन दोनों कंपनियों का मार्केट कैप सैंतीस फीसदी और बत्तीस फीसदी तक नीचे आ चुका है। आज के बुलेटिन में इतना ही। आपको कैसे लगी ये जानकारी हमें जरूर बताएं कमेंट बॉक्स में। बाकी देश दुनिया के अन्य खबरों के लिए देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।